Hello friends, this is Shahbaz and you are watching our YouTube channel Vidhik Jagrukta. जैसा कि आप जानते हैं कि इस चैनल में समय समय पे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे हम आपको वीडियो बनाते हैं, लीगली अवेयर करते हैं अपकमिंग वैकेंसीज के बारे में, कैसे प्रिपरेशन कर सकते हैं। और आज का वीडियो भी बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज हम अपनी इस वीडियो में बात करने वाले हैं सिविल और criminal law में अंतर। बहुत सारे लोग, लोगों को अंतर ये पता होगा, लेकिन मैं बात करने वाला हूँ जो बच्चे स्टार्टिंग करते हैं अपनी जुडिशरी की या जुडिशरी में अपन अपनी फील्ड को बनाना चाहते हैं, जुडिशरी को एज अ कैरियर अपन चूज करते हैं, तो हम जब नए नए आते हैं तो हमें नहीं पता होता सिविल और criminal law में अंतर क्या होता। जनरली ये तो पता होता है लॉ दो पर पार्ट में डिवाइड है, civil laws होते क्रिमिनल, लेकिन इनमें बेसिक अंतर क्या होता है इस वीडियो में हम इस चीज के बारे में देखने वाले हैं। लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं, आज मैं आपसे एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज के बारे में बात करने वाला हूं। अब ये इंपॉर्टेंट चीज क्या होने वाली है, तो सबसे पहले देख लीजिए, अनअकैडमी में मैं क्लासेस ले रहा हूं, मेरी क्लासेस आपको वहां पे फ्री मिल जाएगी। इसके साथ साथ अनअकैडमी में जो इंडिया के बेस्ट एजुकेटर है वो पढ़ा रहे हैं। अब अनअकैडमी आप क्यों चूज कर सकते हैं? सबसे पहले तो आप क्या करेंगे, अनअकैडमी में अगर आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आपको मेरा कोड यूज करना है SHABAZ10, या आपको नीचे SHABAZ10 मिल रहा है, देखिए ये SHABAZ10। इस कोड को जैसे ही हम यूज करेंगे हमें क्या मिलता है, इंस्टेंट टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और समय समय पे बहुत सारे ऑफर्स आते रहते हैं वो अवेलेबल हो जाएंगे। तो ये आप क्या करोगे, SHABAZ10 करके आप मेरा क्या कोड यूज करिए, सब्सक्रिप्शन ले लीजिए, नए नए बैचेस आ रहे हैं, मैं भी वहां पे फ्री क्लासेस ले रहा हूं और आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं जहां पे इंडिया के बेस्ट एजुकेटर से आपको पढ़ने का मौका मिलेगा। <clears throat> ठीक है, और इसके साथ साथ बता दूं मैं आपको, अनअकैडमी में आपको इस, क्या लिख, interactive live class, poll for learner, raise a hand, never miss a class, lecture note और एनी टाइम फ्रॉम एनीवेयर मिल रहा है। और अभी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, देखिएगा अभी एक ऑफर आया हुआ है, इस ऑफर के बारे में देख लीजिए, नाउ और नेवर ऑफर है, कोड वही यूज करना है SHABAZ10। अब आपको ये SHABAZ10 कहाँ जाके यूज करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारी लिंक्स मिल जाएंगी। <clears throat> उन लिंक्स में जाके क्या करिएगा, SHABAZ10 कोड यूज करिएगा। अभी मैं आपको पीछे दिखा चुका हूँ, कोड यूज कर लीजिएगा। सिक्स मंथ का सब्सक्रिप्शन वन के साथ अभी वन मंथ फ्री है, ट्वेल्व के साथ टू मंथ, एटीन मंथ के साथ थ्री मंथ, ट्वेंटी फोर मंथ के साथ फोर मंथ, और ये आपको ट्वेंटी फोर से लेकर फोर्टीन जुलाई तक आपका ये ऑफर है। इसके बाद ये ऑफर खत्म हो जाएगा। चलिए अब अपन टॉपिक की तरफ चलते हैं। बस ये कोड याद रखिएगा, <coughs> डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम की लिंक मिल जाएगी, टेलीग्राम की लिंक को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जब भी आप फॉलो, और जो सब्सक्रिप्शन की लिंक है ये भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वहां पे आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आ, आपको सब्सक्रिप्शन लिंक मिलेगी, उस सब्सक्रिप्शन लिंक को क्लिक करिए, सब, आप सब्सक्राइब कर लीजिए, कोड जरूर याद रखिएगा। और अब चलते हैं टॉपिक की तरफ। चलिए इसके साथ साथ टॉपिक की तरफ जाने के पहले एक आध चीज आपको और बता देता हूं। मैं देख पा रहे होंगे हम यहाँ पे देख रहे हो सिविल और criminal law में अंतर। इसके साथ साथ बता दूं मैं रोज एमपी एडीपीओ का मॉक भी ले रहा हूं, उसके लिए भी आपको जानकारी मिल जाएगी। टेलीग्राम की आप लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां पे चले जाइएगा, वो भी आपको मिल जाएगा। चलिए हम बात करते हैं आज की इस वीडियो में जो बड़ी इंपॉर्टेंट आपकी वीडियो होने वाली है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि भैया सिविल और criminal law में क्या अंतर होता है। ज्यादातर लोगों को सिविल और criminal law में अंतर पता है, लेकिन अगर किसी व्यक्ति को सिविल और criminal law में अंतर नहीं पता है तो आज वीडियो देख के आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, आपको पता चल जाएगा कि सिविल और criminal law में अंतर क्या होता है। देखिएगा, एक लॉ है civil law, एक है criminal law.
अब जो criminal law होता है ये an injury to a public, यहाँ पे जो इंजरी होती है पब्लिक को, क्योंकि यहाँ पे पार्टी जो कोई, देखिए criminal law हमें हमेशा जो अपराध होता है वो राज्य के विरुद्ध होता है, अर्थात यहाँ पे कोई पर्सनल व्यक्ति, देखो जो व्यक्ति के साथ अपराध हो रहा है वो यहाँ विक्टिम माना जाता है, लेकिन जो इंजरी होती है वो किसको मानी जाती है, पब्लिक को मानी जाती है। आपने जैसे मर्डर किया तो मर्डर में जिस व्यक्ति के साथ मर्डर हुआ वो तो विक्टिम है, उसका परिवार विक्टिम है, लेकिन जो समाज में खौफ फैल गया, समाज में लोग निकलने से डरने लगे, it means it is a injury to public. लेकिन जो प्राइवेट और जो सिविल है ये किसी इंडिविजुअल क्या होता है, किसी इंडिविजुअल व्यक्ति के साथ होता है, इंडिविजुअल इंजरी होती है, ये रॉन्ग है। लेकिन ये समाज के साथ नहीं होता, ये पर्टिकुलर जिस व्यक्ति के साथ किया जाता है उस व्यक्ति के साथ होता है। अब हम जो क्रिमिनल मामले में बात करते हैं, क्रिमिनल मामले में जो प्रोसिक्यूशन होता है, प्रोसिक्यूटेड बाय गवर्नमेंट, अर्थात क्रिमिनल मामले में जो अभियोजन चलाया जाता है, अर्थात जो मामला लेके आता है, मामला लेके आते हैं एक्यूज के विरुद्ध जिसने अपराध किया, वो कौन लेके आता है, प्रोसिक्यूशन। लेकिन यहाँ पे प्लेंटिफ सूट लेके आता है डिफेंडेंट के, यहाँ पे सरकार का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है, दो पार्टीज होती है, प्लेंटिफ और डिफेंडेंट। प्लेंटिफ मतलब वादी, प्रतिवादी के विरुद्ध सूट लेके आता है। इसके बाद अटॉर्नी प्रोवाइडेड, अब एडवोकेट, अटॉर्नी की जगह आप लिख सकते हो एडवोकेट प्रोवाइड किया जाता है। अगर आप एडवोकेट की फीस नहीं दे सकते, ये आपका डीपीएसपी भी है, ठीक है, ये आपका डीपीएसपी भी है, ठीक है, और इसके साथ साथ आपका थ्री जीरो फोर आपकी सीआरपीसी भी बताती है। इसके साथ साथ आपका ये फंडामेंटल राइट है, फ्री लीगल एड आपको प्रोवाइड की जाती है। लेकिन यहाँ पर पार्टीज को अपने तरफ से क्या करना पड़ता है, एडवोकेट अटॉर्नी करना पड़ता है, कोई भी आपको क्या नहीं मिलता है, अटॉर्नी के रूप में वकील आपको नहीं मिलता है, फीस आपको जो भी होती है खुद देनी पड़ती है। बात हम करते हैं बर्डन ऑफ प्रूफ किसके ऊपर होता है, साबित करने का बाहर क्रिमिनल मामलों में बियॉन्ड रीजनेबल डाउट मामला प्रूफ करना पड़ता है। अगर मन में थोड़ा भी डाउट आ गया कि अभियुक्त ने अपराध किया होगा या नहीं होगा, तो भैया वही प्रिंसिपल एप्लीकेबल हो जाता है, सिद्धांत कि हजारों अपराधी छूट जाए लेकिन एक बेगुनाह को सजा नहीं होनी चाहिए। लेकिन यहां प्रीपोंडरेंस ऑफ प्रोबेबिलिटी के आधार पर मामला होता है, अर्थात तराजू जहां पर ज्यादा झुक जाएगा वही पक्ष जीत जाएगा। लेकिन यहाँ पे तराजू जहाँ झुकेगा वो नहीं, तराजू को पूरा का पूरा झुकना चाहिए, मतलब एक प्रकार से डाउट होना ही नहीं चाहिए। इसके बाद कन्विक्शन में भी रिजल्ट इन सिविल डिसेबिलिटीज, ठीक है, जो कन्विक्शन अगर किसी व्यक्ति को किया जाएगा तो सिविल डिसेबिलिटीज हो सकती है और लॉस ऑफ लिबर्टी, अर्थात मतलब उसको कैद वगैरह कर दिया जाता है, जब वो कैद हो जाएगा तो उसको बाहर वगैरह निकलने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पे लॉस ऑफ लिबर्टी नहीं होता, अर्थात ना सिविल कोई डिसेबिलिटीज होती है ना कोई उसके ऊपर लॉस ऑफ लिबर्टी होती है। इसके साथ साथ पेनल्टी जो potentially include loss of liberties, यहाँ पे जो पेनल्टी के रूप में दिया जाता है, लिबर्टीज क्या हो जाती है उसकी खत्म कर दी जाती है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, मॉनेटरी केवल पैसों के रूप में अनुतोष दिया जाता है, अर्थात यहाँ पे आप बोल सकते हो जनरली लिबर्टी कब खत्म होगी, व्यक्ति को जेल में डाल दिया जाता है और यहाँ पे उससे पैसे देने को कहा जाता है। तो आपको ये समझ में आ गए होंगे, ये कुछ बेसिक अंतर है जो क्रिमिनल और civil law के संबंध में होते हैं। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो हम समय समय पे आपके लिए लेके आते हैं और बहुत जल्दी मैं आपको बता दूँ, हम यूपी रेगुलेशन एक्ट भी यहाँ पर पढ़ाने वाले हैं, उसके एमसीक्यू कराएँगे, यूपीएपीओ को लेके, एमपीए को, एडीपीओ को लेके तो हम ऑलरेडी चला रहे हैं, और सबसे चीजें, बहुत सारी चीजें आपके लिए समय समय पर लेके आ रहे हैं, तो आप इन चीजों को जरूर देखिए, इन चीजों को एंजॉय करिए, डेफिनेटली आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा।